हेलो एवरीवन, तो आज टीचर्स डे के उपलक्ष्य पे ssc ने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है आप लोगों के लिए, और वो है SSC GD का notification आ गया है और उसकी वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा आई है। टोटल जो वैकेंसी है उनचालीस हज़ार चार सौ इक्यासी वैकेंसी है, जिसमें से मेल का जो वैकेंसी है आपका देखो पैंतीस हज़ार छः सौ बारह है और जो फीमेल का वैकेंसी है तीन हज़ार आठ सौ उनहत्तर है, यानी टोटल मिला के उनचालीस हज़ार चार सौ इक्यासी। ये वैकेंसी हो सकता है फ्यूचर में बढ़ भी सकता है, ठीक है। तो हम इस notification का पूरा चीर फाड़ करते हैं कि क्या क्या है, कब से अप्लाई है, क्या क्या कैसे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये जितने भी 10th पास हैं, 10th अगर आप पास हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10th है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है और इसमें कांस्टेबल का जॉब होता है, ठीक है। दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल होता है या फिर सी, सी ए पी एफ में होता है। इन सब चीज़ों में जो आसाम राइफल्स है, इन सबों में आपको कांस्टेबल का जॉब मिलता है। तो एक काफ़ी अच्छी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, अच्छी जॉब है। अब हम चलते हैं इसके आगे डिटेल जानते हैं क्या है। एप्लीकेशन जो ऑनलाइन आप इसको अप्लाई कर सकते हो 5 तारीख से, यानी कि आज से ही एप्लीकेशन शुरू है और 14/10 तक, मतलब आपको लगभग एक महीने का टाइम मिला है आपको, ठीक है। लास्ट डेट जो है 15 तारीख तक आप भर सकते हो, फी पेमेंट कर सकते हो। और एप्लीकेशन चेंज, अगर मान लीजिए कुछ गड़बड़ी है तो आप उसमें चेंजेस भी कर सकते हो। चेंज करने का डेट क्या है, 5/11, मतलब लगभग अभी से 2 महीने के बाद आप 2 दिन के लिए आपका एप्लीकेशन विंडो ओपन होगा, जहां पे अगर आपका कोई गलती हो गया सिग्नेचर फोटो में तो आप चेंज कर सकते हो। और जो एग्जाम होगा वो जनफ-, जनवरी फरवरी 2025 में होगा। तो अभी से आपके पास 5 महीने का टाइम आपके पास है, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो, लेकिन अभी से लगना पड़ेगा आपको अगर इस एग्जाम को निकालना है तो। अब हम चलते हैं आगे, डायरेक्ट चलते हैं हम यहाँ पे पे स्केल के बारे में। इसकी Salary कितनी है, इसका जो पे स्केल है बेसिक पे है 18,000। तो ये मत सोचना कि 18,000 ही मुझे मिलेगा, और 56,000 मतलब कि लास्ट ग्रेड पे इसका है, मतलब प्रमोशन होते होते आपका बेसिक 56,000 तक जाएगा। लेकिन इसमें तो आपको, अ, प्रमोशन नहीं, इंक्रीमेंट होकर प्रमोशन होगा तो आपका पे लेवल बढ़ता है। 18,000 का आप लगभग 1.5 गुना कर लो, अठारह नौ यानी कि लगभग आपको 30,000 के आसपास इन हैंड Salary आपको मिलेगी, ठीक है। और कुछ आपके एनपीएस अकाउंट में जाएगा, तो 30,000 के आसपास इसकी Salary है। और जो सिपोई है एनसीबी पे लेवल 3 का है, उनका 21,000 बेसिक है, तो उनको जो Salary मिलेगी 35,000 के आसपास मिलेगा, ठीक है। तो ये देख रहे हो बीएसएफ में है कांस्टेबल का पोस्ट, सीआईएसएफ में, सीआरपीएफ में, एसएसबी में, आईटीबीपी में, एआर में, एसएसएफ में और आपका एनसीबी में। एनसीबी में बहुत कम पोस्ट है, आप देख सकते हो 11 पोस्ट है मेल के लिए और आपका उ-, उतना ही 11 पोस्ट फीमेल के लिए। यहाँ पे ग्रेड पे आपका ज़्यादा है, ठीक है, बट वैकेंसी बहुत कम है, बाकी में सेम है। अब नेशनलिटी तो इंडियन चाहिए आपको, ठीक है। उसके बाद Age limit, सबसे ज़्यादा Age limit, एज जो क्राइटेरिया है 18 से लेकर के 23 साल के अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। कब? एक एक दो हज़ार को आपका एज 18 साल हो जाना चाहिए और इतने ही तारीख को आपका जो एज है 23 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए एक एक दो हज़ार पच्चीस को, ठीक है। यानी कि आपका जो जन्म होना चाहिए दो दो एक दो हज़ार दो हज़ार दो से पहले नहीं जन्मे होने चाहिए और 2007 एक एक दो हज़ार सात के बाद नहीं, ठीक है। यानी इसके बीच में अगर आपका आता है, अगर आप दो तारीख को भी है तब भी एलिजिबल है और एक एक दो हज़ार सात को भी है तब भी एलिजिबल है। इसके बीच में जो भी डेट है 2002 से 2007 के बीच में जो लोग, आप लोग एलिजिबल हैं। लेकिन कुछ रिलैक्सेशन भी मिलता है, अगर आपका कैटेगरी है S T S C category तो पाँच साल और बढ़ा लीजिए एज, तेईस से अट्ठाईस साल हो जाएगा। ओबीसी में तीन साल और बढ़ा लिया जाता है, एक सर्विसमैन वगैरह में है तो तीन साल पाँच साल। अब हम आगे बढ़ते हैं, चलिए इन सब चीज़ों को छोड़ते हैं। अब आगे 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 आगे, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। प्रोसेस ऑफ सर्टिफिकेट, हाँ वेरिफिकेशन, आपका ओबीसी, ईडब्ल्यूएस ये सब सर्टिफिकेट जो होगा, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, ओबीसी सर्टिफिकेट, उसमें आपको जो बना होना चाहिए, जो last date of application form का है ना, उससे पहले का बना होना चाहिए आपका S T S C OBC certificate, उसके बाद का नहीं बना होना चाहिए, ये याद रखना आपको। चौदह दस दो हज़ार चौबीस से पहले का या फिर उस तारीख तक S T S C O B C E W S certificate आपका बना होना चाहिए। तो जितने लोगों ने नहीं बनवाया है अभी सर्टिफिकेट कम से कम बनाने के लिए दे दो, आपका एक महीने में बन जाएगा S T S C E W S. S T S C का कोई लिमिट नहीं होता, कितना भी पुराना है तो चल जाएगा। ओ बी सी में आपका तीन साल पुराना तक चला जाता है, लेकिन किसी किसी सर्टिफिकेट में वैलिड लिखा रहता है कि एक साल के लिए, अगर वो वैलिडिटी खत्म हो गई तो आपको रिन्यू करवाना होगा। ई डब्ल्यू एस सिर्फ एक साल चलेगा। तो इस पिछले फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से आप बना लो, जो तेईस चौबीस, तेईस चौबीस का जो फाइनेंशियल ईयर है उसके हिसाब से ईडब्ल्यूएस आपको बनाना है, वैलिड फॉर पच्चीस चौबीस पच्चीस ईयर चौबीस पच्चीस, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस होगा और वैलिड फॉर चौबीस पच्चीस, ठीक है। तो ये बना लेना आपको, आप समझ गए होंगे। मुझे लास्ट डेट एप्लीकेशन का फॉर्म भरने के लास्ट तक भी अगर आपका सर्टिफिकेट बन जाता है तो आप एलिजिबल हो। फॉर्म कभी भी भर सकते हो, फॉर्म अभी भी भर सकते हो, सर्टिफिकेट उससे पहले बन जाना चाहिए। टेंथ का जो सर्टिफिकेट है कब तक आपका हो जाना चाहिए, एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले आपका टेंथ पास होना चाहिए। अगर आप अभी ही टेंथ पास हो तो आप तो एलिजिबल हैं ही, लेकिन अगर आप टेंथ का एग्जाम देने वाले हैं अभी तक रिजल्ट नहीं आया तो एक एक दो हज़ार पच्चीस से आपका पहले आ जाना चाहिए रिजल्ट, नहीं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। अब कुछ कुछ लोग एनसीसी होते हैं, एनसीसी वाले लोगों को भी थोड़ा सा रिलैक्सेशन दिया गया। अगर एनसीसी ए सर्टिफिकेट है दो परसेंट आपका मार्क्स अपने आप बढ़ा दिया जाएगा, एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तीन परसेंट मार्क्स आपका बढ़ा दिया जाएगा, और एनसीसी सी है तो पाँच परसेंट मार्क्स आपका बढ़ा दिया जाएगा। बहुत सारे लोग एनसीसी ज्वाइन करते हैं तो उनके लिए बेनिफिट है, ठीक है। और एनसीसी का भी सर्टिफिकेट आपका कब तक का होना चाहिए, एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले, यानी कि अगर आप एनसीसी अभी कर रहे हैं लेकिन सर्टिफिकेट जो आपको मिलना चाहिए एक एक दो हज़ार पच्चीस से पहले आपको मिल जाना चाहिए। अप्लाई कैसे करेंगे तो ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। बहुत सारे लोगों को नहीं पता चल रहा होगा हम अप्लाई कैसे करेंगे, उसका वीडियो जल्द ही लाएंगे कि ऑनलाइन कैसे अप्लाई करते हैं SSC GD.
का फॉर्म कैसे अप्लाई करेंगे, ठीक है। अगर आपको चाहिए फुल वीडियो के कैसे अप्लाई करते तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना कि हाँ please make a video how to apply, ठीक है। अब एप्लीकेशन फी भी इसमें है, सौ रुपये आपका एप्लीकेशन फीस है सबके लिए, लेकिन एस टी एस सी के लिए आपका फी नहीं है कोई भी, ठीक है। एस टी एस सी के लिए कोई फी नहीं है, आपका फी वेवर कर दिया गया है, ओके। गर्ल्स के लिए है कि नहीं ये नहीं पता चल रहा है, आई थिंक गर्ल्स के लिए भी है। SSC cgl में गर्ल्स के लिए नहीं होता है। करेक्शन विंडो मैंने बता दिया कि गलती अगर एप्लीकेशन में होगी तो आप चेंज भी कर सकते हो, लेकिन गलती चेंज करने के लिए आपको दो सौ रुपये देने पड़ते हैं, ठीक है। और अगर दोबारा चेंज करना है फिर से तो पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा। तो गलती आप नहीं करोगे तो ज़्यादा फायदे में रहोगे। अब ये सब तो एग्जाम सेंटर वगैरह है। अब हम थोड़ा सा Exam pattern के बारे में जान जाते हैं कि क्या है Exam pattern, और हम बुक के बारे में भी आपको बताएंगे कि कहाँ से आप पढ़ सकते हो, ठीक है। एग्जाम का जो स्कीम है, देखो आपका एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, सीबीटी टेस्ट होता है, मतलब computer based test, objective question होगा, चार ऑप्शंस होंगे, एक क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन दिए जाएंगे, उसमें से आपको टिक मारना है कौन सा सही है बस, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग इसमें है या नहीं है? हाँ नेगेटिव मार्किंग भी है आपका। देखो कौन कौन सा सब्जेक्ट पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, जीके पूछा जाएगा, general awareness, maths, basic maths पूछा जाएगा, और इंग्लिश और हिंदी। इंग्लिश हिंदी में से कोई एक सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हो। अगर आपको इंग्लिश लेना है तो इंग्लिश भी ले सकते हो, हिंदी लेना है तो हिंदी भी ले सकते हो। आपको जब फॉर्म भरोगे उस टाइम पे आपका पूछा जाएगा कि आपको कौन सा सब्जेक्ट लेना, और हर बीस बीस क्वेश्चन का होगा, यानी कि अस्सी क्वेश्चन होंगे टोटल, ठीक है। और मार्क्स कितने होंगे, एक सौ साठ मार्क्स का पेपर होगा, दो दो मार्क्स सब में, और गलत करने पे वन बाई फोर्थ आपको नेगेटिव होगा, यानी कि point five marks, zero point five marks आपका नेगेटिव जाएगा गलत करोगे तो। सही पे दो मिलेंगे और गलत पे जीरो पॉइंट फाइव। और कितना टाइम मिलेगा आपको, एक घंटे का टाइम में इसको सारे को सॉल्व करना है और कर सकते हो। देखो यहाँ पे लिखा हुआ नेगेटिव पॉइंट टू फाइव, तो नेगेटिव एकदम नहीं मारना है इसमें, ठीक है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा जो कि जनवरी फरवरी में होने वाला है, और वहाँ पे कर सकते हो। अब देख लेते हैं थोड़ा सा syllabus क्या क्या है। syllabus में जनरल इंटेलिजेंस हो गया, जनरल नॉलेज हो गया, ये सब देख सकते हो। जनरल इंटेलिजेंस में सिंपल सिंपल चीज़ें होंगी, आप ये सब यूट्यूब से भी पढ़ सकते हो। ये सब चैप्टर्स जो है ना यूट्यूब से भी आप आराम से पढ़ सकते हो। जनरल नॉलेज वाली चीज़ें आप लूसेंट वगैरह बुक से आप पढ़ सकते हो या फिर कोई अदर बुक से, ठीक है। और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, ये सब इंग्लिश हिंदी। उसके बाद अब चलो थोड़ा बता देते हैं, इसके बाद भी एक स्टेप है फिजिकल टेस्ट, और Physical standard भी इसमें चाहिए, रुकना है आपको अभी आपको। हाँ, इसमें अप्लाई कर रहे हो तो आपका एक हाइट होना चाहिए, इतना हाइट रहेगा तभी आप एलिजिबल हो गए, ठीक है, ये बन सकते हो, वो मैं बताने वाला हूँ अभी आगे। लेकिन सबसे पहले हम इसमें बता देते हैं कि आप कहाँ से पढ़ सकते हो। अगर ये सब चीज़ें कम करनी है, अभी से तैयारी करनी है, तो आपको क्या करना चाहिए ना, प्रीवियस ईयर पेपर्स आपको जरूर सॉल्व करना चाहिए पहले।
इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे पिछले साल पूछा जाता था उसी टाइप के क्वेश्चन करने हैं। इसके लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किरण पब्लिकेशन का जो बुक आता है, अच्छी बुक आती है, काफ़ी काफ़ी पुरानी एक्सपीरियंस्ड पब्लिकेशन है ये। तो किरण पब्लिकेशन का प्रीवियस ईयर जीडी का जो क्वेश्चन पेपर आए हुए हैं लास्ट पाँच छः साल, चार पाँच साल का, वो कर सकते हो। और साथ में अलग अलग सब्जेक्ट वाइज भी उनका बुक्स आता है, वो भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो चैप्टर वाइज, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस का अलग आएगा, जीके का अलग आएगा, मैथ का अलग आएगा, आप वहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। प्रैक्टिस ही आपको परफेक्ट बनाता है। और साथ में मैं आपको एक चीज़ और बोलूँगा कि आपको प्रैक्टिस करनी है चीज़ों की, ठीक है। आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है, एक तो आप प्रीवियस ईयर का पेपर जो ले लोगे आप तो वहाँ से करोगे ही प्रैक्टिस, ठीक है। लेकिन साथ में ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है तो आपको ऑनलाइन प्रैक्टिस करना भी जरूरी है, ठीक है। ऑनलाइन प्रैक्टिस नहीं करोगे तो जब आप डायरेक्ट सिर्फ कॉपी किताब से करके जाओगे तो एग्जाम में परफॉर्म नहीं कर पाओगे। तो जब आप कॉपी किताब से अपने किताब से 30-40 सेट लगा लोगे ना, उसके बाद ऑनलाइन प्रैक्टिस शुरू करना, जिसमें कि सेम जो Exam pattern है उसी के हिसाब से आपका एग्जाम होगा एक घंटे का, ठीक है। उसके लिए मैं बोलूँगा कि आप टेस्ट बुक, टेस्ट बुक प्लेटफॉर्म है, वहाँ से मॉक लगा सकते हो, ठीक है। आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं। मॉक टेस्ट का मतलब होता है कि जैसा एग्जाम होने वाला है उसी तरह से पहले हम एक टेस्ट पेपर बना करके देखना, ठीक है। तो आप टेस्ट बुक से ले सकते हो और टेस्ट बुक पे आप अगर टॉपर कूपन कोड यूज करोगे तो आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जहां से क्लिक करके आप टेस्ट बुक मॉक परचेस कर सकते हो और वहां पे टेस्ट लगा सकते हो, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं कि हाँ, जब आप इसमें क्वालिफाई कर जाओगे ना तो फिर आपका एक Physical standard टेस्ट होगा, एक कट ऑफ निकलेगा, उसमें Physical standard टेस्ट के लिए सबको बुलाया जाता है। अब इसमें फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, इसमें क्या-क्या करना होगा, मेल और फीमेल दोनों के लिए क्राइटेरिया अलग-अलग है। जैसे रेस करवा जाएगा, सबसे पहले तो Physical standard ही देख लेते हैं कितना होना चाहिए। Physical standard मेल का जो हाइट होना चाहिए ना 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर आपका 170 सेंटीमीटर हाइट नहीं है तो आप रिजेक्ट हो जाओगे, ठीक है। कैटेगरी वाले लोगों को थोड़ा सा मिला है, जैसे एसटी कैटेगरी को 162.5 सेंटीमीटर, एक्स 162.5 सेंटीमीटर, 170 सेंटीमीटर लगभग जो आता है ना 5 फीट 7 इंच के आसपास आता है। 5 फीट 7 इंच से कम हाइट है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर आपका हाइट होना चाहिए, लेकिन अगर आप एसटी से बिलोंग करते हो तो आपको 150 सेंटीमीटर हाइट में भी अलाउ कर दिया जाएगा। और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के कुछ हैं तो उनको 157 मेल के लिए और फीमेल के लिए 147 चाहिए, ठीक है। तो ये स्टैंडर्ड होगा, सबसे पहले तो ये क्राइटेरिया है। तभी फिर उसके बाद, उसके बाद फिर एक और चीज़ है कि हाँ, चेस्ट, चेस्ट है जो आपका नॉर्मल ऐसे चेस्ट रहेगा बिना फुलाए हुए ऐसे सेंटीमीटर, और 5 सेंटीमीटर आपको अपना चेस्ट फुलाना है मेल कैटेगरी के लिए, ठीक है।
और कुछ रिलैक्सेशन है एसटी के लिए कि 70 सेंटी 76 सेंटीमीटर बिना फुलाए हुए और 5 सेंटीमीटर आपको फुला करके एक्सपेंड करना है, यानी 80 और फुला करके 85 और 76 और 81 फुला करके एसटी वालों के लिए। समझ गए होगे। अब उसके बाद ये क्राइटेरिया पास करोगे तभी आपका मेल और फीमेल के लिए रनिंग होता है, ठीक है। 5 किलोमीटर का रनिंग होगा 24 मिनट में, आसान नहीं है, डिफिकल्ट है ये, आसान नहीं होता, अच्छा खासा प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, अभी से प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और फीमेल के लिए दो रेस होंगे मेल का, एक तो 5 किलोमीटर का 24 मिनट में और एक 1.6 किलोमीटर 7 मिनट में, ये कर सकते हो। ठीक है। मैंने दिल्ली पुलिस एसआई का दिया था तो 1.6 किलोमीटर जो था हम लोगों ने 6 मिनट में किया था, ठीक है, तो 7 मिनट में कर सकते हो। 1.6 किलोमीटर इन साढ़े आठ मिनट, 8.5 मिनट्स में आपको 1.6 किलोमीटर और 800 मीटर का जो रेस होगा वो आपको 5 मिनट में लड़कियों के लिए कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। सभी को, सभी के लिए, S T, S C, O B C, general सब के लिए। कुछ सिर्फ पहाड़ी लोग जो हैं उनके लिए, अदर रीजन लद्दाख एरिया के जो हैं उनके लिए रिलैक्सेशन है, ठीक है। अब हम चलते हैं, बस यही है मेन चीज़ें। आई थिंक मैक्सिमम चीज़ें मैंने बता दिया है, syllabus वगैरह बता दिया है क्या है। और आपको जो तैयारी करनी है, अगर आप इसका स्ट्रेटजी वीडियो चाहते हो कि एक स्ट्रेटजी प्रॉपर बना दिया जाए कि कैसे तैयारी करें, कहाँ से वीडियो देखें, क्या-क्या रिवीजन करें, कैसे करें, तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। अगर अच्छा खासा कमेंट मुझे मिला तो इस पर मैं एक स्ट्रेटजी वीडियो भी बना दूंगा आपके लिए, जो आपके लिए हेल्पफुल होगा। और साथ में मैं अप्लाई कैसे करते हैं उसके लिए भी मैं वीडियो जल्द ही बना दूंगा अगर आप बोलोगे तो, ठीक है।